दोस्तो जैसा कि आप जानते कि wildlife के अंदर अक्सर ऐसी कुछ चीजे होती है जिसे देखने के लिए लोग दूर-दूर से आते हैं और इन्हीं में से कुछ चीजे ऐसी होती है जो camera के अंदर record हो जाती है तो दोस्तो आज किस वीडियो में हम कुछ ऐसे क्लिप्स दिखाने जा रहे हैं जिसे देखने के बाद आपको ये चैनल छोड़कर जाने का बिलकुल भी मननी करेगा इसलिए इस वीडियो को आखरी तक जरूर देखना लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नहीं है तो चैनल को जल्दी से सस्क्राइब करके बगल वाला बैल आइकन ओन करते क्योंकि आप देख रहे हैं ग्रेट इनवार्मेंट जहां आपको ऐसी वीडियो मिलती ही रहेंगी दोस्त अब ये बात तो सबको मालूम है कि एक सेर और हैना की कभी भी आपस में जमती नहीं और सेर जहां भी रहता है वहां हैना का होना एक सववाबिक सी बात है ये दोनों अक्सेस साथ में ही रहते हैं और सिकार करते हैं परंतुस वीडियो किलिप के अंदर सेर हाइना का सिकार करते हुए दिखाई दे रहा है जहाँ पर एक अकेले हाइना का सिकार करने के लिए सेर सूखे घासों के अंदर नजरे गड़ाय बैठा है हाइना को भी ये बात अच्छे से मालूम है पर अपसोस फिर भी हाइना बच नहीं पाया सेर अपनी तेज रफतार और मजबूर जबडों के साथ हाइना को दबोच लिया और उसका काम तमाम कर दिया दोस्तों वैसे तो खरगोश बहुत ज़्यादा क्यूट और प्यारे से दिखने वाले जीव है जिससे अक्सा लोग अपने घरों के अंदर पालना भी पसंद करते है प्रंद उतना प्यारा से दिखने वाला ये जीव कई दूसरे जीवों के लिए एक आहार का सिरोत है जिसकी वज़े से वाइड लाइफ में मौजूद कई दूसरे क्रेचर इसका सिकार करते है ठीक ऐसा ही हुआ कुछ इस वीडियो किलिप के अंदर जहाँ पर ये दो पक्षी कैसे इस प्यारे से खरगोस पर अपने तेज नाखुन वाले पैरों से हमला कर रहे है ये दोनों पक्षी प्यारे से खरगोस के लिए आपस में लड़वी रहे है शोचो दोस्तो उस प्यारे से खरगोस पर क्या बीत रहे होगी आप चाहो तो हमें नीचे comment box में लिखकर बता सकते है अब दोस्तों ये बात तो सबको मालूमी है कि सेर और मगरमच की दुस्मनी कितनी गहरी है जहाँ पर सेर पूरे जंगल पर राच करता है वहीं दूसरी तरह मगरमच पानी पर राच करता है पर तो जब इन दोनों जीवों का आमना सामना होता है तब मानों ऐसा लगता है कि यूद चालू हो गया है वैसे तो ये दोनों जानर आपस में कम बेड़ते हैं लेकिन इस वीडियो किलिप के अंदर कुछ ऐसा हुआ जिसे देखने के बाद आप भी हैरान हो जाएंगे जहाँ पर अकेले मगरमच को कई सेरों ने घेर लिया परेंदो मगरमच बहुती चलाकी के साथ उन सेरों को धोका देकर वापस अपने इलाके में चला गया यहाँ पर दाद देनी पड़ी गी उस मगरमच की जिसे बहादूरी के साथ उन सेरों का सामना किया इसके लिए तो एक लाइक बनता ही है दोस्ता सान सवाव से दिखने वाली जंगली भैस काफी ज़्यादा खतरनाक होते हैं आप इस बात का अंदाज़स से लगा सकते हैं कि हर साल ना जाने कितने ही लोगों की मौक इन जंगली भैसों के हमलों से हो जाती है और बात करें हम इनके जुन्ड के बारे में तो इनका जुन्ड भी काफी ज़्यादा खतरनाक होता है जिसमें अगर कोई जानवर गलती से भी फच जाए तो उसकी जान जानी तो लगवक तैही है ठीक ऐसे हुआ इस वीडियो किलिप में जहां पर एक सेर इन बैसों के जुन्ड में फच गया जिसकी कीमत उसे अपनी जान गावा कर चुकानी पड़ी तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही नीचा कमेंट वाक्स में लिखकर जरूर बताइए कि आपको इन वीडियो में से कौन सी वीडियो की किलिप सबसे ज़्यादा अच्छी लगी और हाँ अगर आपने हमें अब तक Facebook, Twitter, Instagram पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाकर फॉलो कर लेजिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है उमीद जोस्तों आप कई वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर करते और हाँ आग ऐसी वीडियो देखने के लिए अभी हमारे चैनल Great Environment को सब्सक्राइब करके बगल वाला बैल आकन ओन करते मिलते हैं अगले वीडियो में